बिहार बोर्ड के इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षा 2021 का रिजल्ट जारी हो गया है। ऐसे में आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि जो भी छात्र इस साल पास किए हैं उनको बिहार बोर्ड के तरफ से क्या मिलेगा और क्लास टेंथ और क्लास टॉपर को इस साल बिहार प्राइज दिया जाएगा। उसके साथ साथ जो भी छात्र किसी कारणवश जिनका कम नंबर आ गया है, जिनको लगता है कि हमारा रिजल्ट खराब आया है, या जो फेल कर गए हैं, जो विशेष परीक्षा का इंतजार कर रहे थे, जिनका किसी कारणवश परीक्षा छूट गया था, तो उनके लिए भी बिहार बोर्ड की तरफ से नोटिफिकेशन आ गया। तो सभी बात को बिल्कुल विस्तार से इसमें समझेंगे। उससे पहले टॉपर को मिलने वाले प्राइज की बात करें, उससे पहले जनरल जितने भी छात्र इस साल पास किए हैं, छात्रों को नहीं बल्कि छात्राओं को, अर्थात कि जितने भी गर्ल्स स्टूडेंट इस साल इंटरमीडिएट में फर्स्ट या सेकेंड या थर्ड डिवीजन किसी से पास कर गए हैं, उनको पच्चीस हजार रुपया दिया जाएगा और इसके लिए जल्द ही आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगा। बात आपको समझना है कि जितने भी छात्राएं इस साल इंटरमीडिएट की परीक्षा में पास किए, छात्रों को नहीं सिर्फ छात्राओं को, उनको पच्चीस हजार रुपया मिलेगा, चाहे वो किसी भी डिवीजन से पास की हो। और टॉपर की बात करें तो जो भी छात्र या छात्राएं टॉपर है कॉमर्स, आर्ट्स या साइंस में, उनको का प्रथम स्थान आया, उनको एक लाख रुपया, एक लैपटॉप और एक बुक रीडर दिया जाएगा। और जिनका दूसरे स्थान पे जो साइंस, कॉमर्स, आर्ट में, उनको पचहत्तर हजार रुपया और एक लैपटॉप और एक ई बुक मिलता है। और जो तृतीय स्थान पर उनको पचास हजार रुपया और एक लैपटॉप और एक ई बुक दिया जाएगा। पे जो चौथे और पांचवें स्थान पे है उनको भी पंद्रह हजार रुपया और एक लैपटॉप दिया जाएगा। जितने भी छात्रों को लग रहा है कि मेरा अंक कम आया है, इस विषय में मैंने ज़्यादा लिखा था, मेरा बिल्कुल कम नंबर आया है, तो अपने लिए चैलेंज अर्थात कि स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें आप एक विषय के लिए या चाहे तो आपको दो तीन विषय में दिक्कत है तो उसके लिए भी आवेदन आप कर सकते हैं। और आवेदन करने के लिए बिहार बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर एक चार से अर्थात कि एक अप्रैल से आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगा। तो एक अप्रैल से इस वेबसाइट पर जाके एक से सात अप्रैल के बीच में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यदि आपको एक विषय का अंक का सुधार कराना है तो उसके लिए आपको सत्तर रुपया देना पड़ेगा। यदि आपको दो विषय के लिए चैलेंज करना होगा तो एक सौ चालीस रुपया अर्थात कि सत्तर रुपया प्रति विषय के दर से आपको आवेदन शुल्क लिया जाएगा। आप आवेदन करेंगे तो आपका कॉपी फिर से दोबारा रिव्यू किया जाता है और लगता है कि आपको ज्यादा अंक आने वाला होगा तो आपको ज्यादा अंक दे दिया जाता है। वो भी चैलेंज करना है, जिनको लगता है कि मेरा कम अंक आया है, तो वो एक तारीख से लेकर सात तारीख के बीच में सत्तर रुपया प्रति विषय की दर से अपना स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद जिन छात्रों की परीक्षा इस साल एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ था, जिनका परीक्षा किसी कारणवश छूट गया था या जिनका क्रॉस लग गया एक विषय में या एक से ज्यादा विषय में, उनके लिए कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। अर्थात कि कंपार्टमेंटल और विशेष परीक्षा दोनों एक साथ होगा। इसका आयोजन अर्थात कि इसका रूटीन जल्द ही जारी किया जाएगा। उनतीस चार से दस पांच दो हजार इक्कीस तक चलेगा। अर्थात उनतीस चार से एग्जाम शुरू होगा, दस पांच तक परीक्षा चलेगा और बिल्कुल बोर्ड परीक्षा के जैसा ये भी परीक्षा होगा। इसके लिए फॉर्म जो है पांच चार से ऑनलाइन होना शुरू हो जाएगा दस चार तक, अर्थात कि एक चार से शुरू होगा आपके स्क्रूटनी के लिए और सात तक चलेगा और पांच चार से दस चार तक चलेगा आपके विशेष परीक्षा और कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कब से? पांच अप्रैल से दस अप्रैल तक। कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा का रिजल्ट जो है मई दो हज़ार में जारी हो जाएगा। ये भी छात्र इसी साल के सत्र में नामांकन करा के आगे अपना ग्रेजुएशन या जो भी करना है कंप्लीट कर सके, उनका एक साल बर्बाद नहीं हो। आज के वीडियो से जो आपको समझना है तो महत्वपूर्ण बात है कि यदि आपको किसी विषय में लगता है कि नहीं मेरा रिजल्ट ठीक है लेकिन मेरा नंबर कम आ गया है एक दो विषय में, तो उसके लिए आप स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर सकते हैं। और यदि कोई छात्र किसी विषय में फेल कर गया है, जिनका परीक्षा छूट गया, वो कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं और अपना पढ़ाई जारी रखें और मैक्सिमम सिर्फ उत्तर लिखने का प्रयास करें, क्योंकि जितने भी छात्र इस साल उत्तर लिख दिए थे अच्छा, उनका अच्छा अंक मिला है। स्क्रूटनी के माध्यम से या कंपार्टमेंटल विशेष परीक्षा के माध्यम से अपना अंक सुधरवा सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।